नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर संदीप है दोस्तों हाजिरूं आपके समने अपनी नहीं वीडियो के साथ है तो दोस्तों ये देखें ये शिंगरफ को चोया दिया जा रहा है ये दोस्तों अध्रक के रस का ये अध्रक का रस है और ये हमारी शिंगरफ की भसम है तो इसे अद्रक के रस का चोया दिया जा रहा है और ये दोस्तों पहले हमने साथ पुटे इसे प्याज के लुगदे में और साथ पुटे इसे लेसुन के लुगदे में ये दोस्तों लेसुन इसके लुगदे में और ये उपर प्याज इसके लुगदे में इसे साथ साथ पुटें दी गई हैं उसके बाद अब साथ बार इसे आदा आदा किलो अद्रक के रस के चोए दिये जाएंगे तो दोस्तों ये हमारी बहुत ही हाई फाई शिंगरप बनेगी और अगर इसे और ज्यादा हमें पावरफुल बनाना हैं तो हम इसे आग के दूद के भी चोए दे सकते हैं बाकि ये दोस्तों जो साथ साथ बार इसे तीन चीजों में पुट दी गई है तो ये दोस्तों इतना पावरफुल बन जाता है कि इसकी तागत को बरदाश करना मुश्किल हो जाता है ये कुछ ही खुराकों में शिकरपातना मर्दी को जड़ से खत्म कर देता है दोस्तों मेहनत तो इस पे बहुत जादा है मगर ये चीज भी बहुत अवल दरजे की बनती है एक नंबर की चीज बनती है तो इस वज़ा से दोस्तों इस पे हम ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर रहे है ताकि ये चीज अच्छी बन सके और जो भी हमारे भाई बन्दू इसे खाएं वो गुन गाते ना थके और बाकी इसके अलावा पीछे हमने इस थंबन बटी बनाई थी जो जब तक आप निम्बू नहीं खाएंगे वीरे नहीं निकलेगा तो वो दोस्तों हमारी बटीयां बिख चुकी है वो हाथो हाथ ही दोस्तों काफी सारे भाई बन्दू जो हमारे साथ जुड़े वे थे उन्होंने मंगवा ली थी वो अब हमारे पास अब ये वाली शिंगरब बना रहे हैं ये किसी भी बाई बंदू को मंगवानी हो तो मंगवा सकता है